दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला प्रेल आज हम चैनल बताएंगे एक इसे बिजनस आइडिया के बारे में जिसको आपकर करके महीना में 2-5 लाक रुप्या आराम से कमा सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो इस वीडियो आपको पूरी डिटेल से बताएंगे कि ये बिजनस क्या है ये बिजनस कई से करेंगे इसमें कौन- फ़इंगे इसका लेंगे इसका मार्केटिंग कहां करेंगे यह इस विडियो करेंगे तो फुरी टिटेल से हम इसमें बताएंगे इस कितना करना पड़ेगा इससे कितना उन्लौ कर सकते हैं सब हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहा है तो दोस्तों चलिए making machine कहते हैं और आपको बजार में ये machine single cavity, double cavity और three cavity mold के साथ semi automatic और fully automatic में मिल जाएगी और इस machine के जरीए अलग-अलग size और design के container और plate को बनाना बहुत ही असान है जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है machine में एक side aluminum foil का roll लगा हुआ है और machine में लगे die के हिसाब से machine अपने आप aluminum foil के box त्यार कर रही है और ऐसे plant को अपके वल एक operator और दो helper की मदद से बड़े अराम से चला सकते हैं तो दोस्तों पहले इसके manufacturing process को देखते हैं और फिर समझते हैं कि इस business को शुरू करने में total investment कितना लाएगा कौन कौन से registration की जुरूत होगी marketing कैसे कर सकते हैं और raw materials और machine कैसे खरी सकते हैं तो बडियो देखते रहे हैं और बडियो देखते हैं और बडियो देखते हैं दोस्तों मसीन से जो वेस्ट निकल रहा है यह waste भी बिग जाता है यानि waste को भी आदेस ज़्यादा rate पे बेचा जा सकता है और यह machine आपको semi-automatic और fully automatic में मिल जाएगी तो इसका इस्तमार लगबग हर restaurant, hotels, ढाबा, food stalls, supermarket, bakery, shop, sweet, shop इत्यादी के द्वारा किये जता है उनके द्वारा त्यार foods, sweets को pack और serve करने के लिए क्योंकि aluminum foil में pack किये गए खाने को बीना खराब हुए ज़्यादा सज्यादा देर तक रखा जा सकता है और इस business में success के लिए आपको market में थोड़ी research करनी होगी आपको पता करना होगा कि आपके competitor किस quality का container बना के किस price में बेच रहे हैं इसके लिए आपको hotels, restaurant, bakery, shop, इत्यादी से contact बनाने होगे और उनकी requirement को पता करना होगा इसके अलावा आप अपने area के wholesaler और distributor को भी अपनी pricing और sample दिखाएं और market के हिसाब से अपना price set करें और शुरुवात में उस size और design के container बनाएं जिनकी demand सबसे ज़्यादा है जोस्तो आपको यह aluminum foil बजार में अलग-अलग micron में मिल जाएगा जैसे 7 micron, 9 micron, 11 micron इत्यादी और बजार में आपको यह foil 1500-200 rupees per kg के असपास मिल जाएगा और आप अपनी ज़रुत के हिसाब से यह roll order कर सकते हैं और आपको aluminum file के अलावा अपने द्वारत त्यार container को pack करने के लिए कुछ packaging materials की भी ज़रुत होगी जैसे प्रगटेड box, tape त्यादी जोस्तो इस business को शुरु करने से पहले आपको कुछ registration कराने की भी ज़रुत होगी इसके अलावा GST का भी registration कराना होगा और BIS certification की भी ज़रुत पड़ेगी साथी साथ अगर आप सहर में इस business को शुरु कर रहे हैं तो आपको pollution और fire department से NOC भी लेना पड़ेगा और दोस्तो यह सारा registration आप किसी business consultant या chartered accountant की मदब से बड़े अराम से करा सकते हैं आप जहां से यह machine खर देंगे आपको ट्रेनिंग भी वहीं से मिल जाएगी दोस्तो आपको इस business को सुरू करने में कोई भी दिक्कत आती है या फिर कोई information चाहिए तो आप हम से comment करके भी पूर सकते हैं और हम उसका तुरंत reply करेंगे तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो जूरू पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नएने business ideas पहुँचे सबसे पहले आपके पार